पाली के सुमेरपुर में आरएसएस के 21 जनवरी को निकलने वाले पथ संचलन के लिए की जा रही रिहर्सल को समुदाय विशेष के लोगों ने रोक दिया। इससे विवाद की स्थिति बन गई। वहीं जानकारी मिलते ही पुलिस अधिकारी मौके पर पहुँचे और मामले को शांत करवाया। जानकारी के मुताबिक आपको बता दें, स्वयंसेवक जिस मार्ग से गुजर रहे थे उसको लेकर दूसरे पक्ष के लोगों का कहना था कि आज तक इस मार्ग से कभी पथ संचलन नहीं निकला है और ना ही इस मार्ग पर रिहर्सल हुआ है। ऐसे में इस रास्ते पर रिहर्सल करने का कोई औचित्य नहीं है। वहीं स्वयंसेवक उसे रास्ते से पथ संचलन पर पथ संचलन को निकालने के लिए अड़े रहे। पुलिस ने समझाइश की, तब जाकर मामला शांत हुआ। लेकिन दूसरी ओर हिंदू संगठनों ने विरोध जताते हुए सुमेरपुर बंद का आह्वान किया है। ऐसे में पुलिस ने स्थिति को भांपते हुए अतिरिक्त पुलिस जाब्ता वहाँ तैनात कर रखा है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह हिंदू संगठनों के आह्वान पर दुकानें, बाजार सब बंद, गलियों में सन्नाटा पसरा हुआ है और पुलिस जाब्ता तैनात है। सबसे बड़ी बात यह है कि जो मामला बताया जा रहा है वो ये बताया जा रहा है कि पथ संचलन को लेकर जो रिहर्सल करी जा रही थी उसमें विशेष समुदाय का ये कहना था कि इस मार्ग से कभी आज तक ना रिहर्सल हुई है, ना पथ संचलन निकला है और ना आगे निकलेगा। इसको लेकर के दोनों ही दल अपने अपने में अड़े रहे, जिसका नतीजा ये रहा कि आज कस्बा बंद है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए सुमेरपुर से हमारे एवं संवाददाता नरेश हमसे जुड़ चुके हैं। नरेश, कस्बा बंद है, सुमेरपुर आज पूरा बंद है।
हेलो पूजा, मैं बता दूँ कि आरएसएस और हिंदू संगठनों ने आज कस्बा बंद करने का ऐलान कर दिया है।
जी।
तो फिर पुलिस की तरफ से सीएलजी की बैठक आयोजित की गई और उस, उस बैठक में समझाइश के बाद दोपहर के बाद कस्बा खोल दिया गया है।
जी। जी।
सभी संगठनों ने राजी खुशी से खोल दिया और आरएसएस के जो पथ संचलन रोका गया था उन उनमें जो भी असामाजिक तत्व थे उनको गिरफ्तार करने की पुलिस ने कहा बात कही और जल्द जल्द से गिरफ्तार कर लिए जाएँगे।
जी।
और सीएलजी में दोनों संगठनों की तरफ से शांतिपूर्वक पंथ संचालन में सहयोग देने में देने की बात कही।
जी।
जी पूजा।
जी नरेश, ये जो बंद का आज आह्वान किया गया था, कहीं से कोई तनाव की स्थिति तो नहीं उत्पन्न हुई है?
नहीं पूजा, ऐसा कोई स्थिति आदमी शांतिपूर्वक ही बंद रहा और दोपहर के बाद सब मार्केट खुल गया।
जी जी, अब संचलन को लेकर के दोनों पक्षों में सहमति बन चुकी है।
जी हाँ।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद नरेश खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए।
जी पूजा, बिल्कुल दोनों संगठनों ने राजू ने उनको निकालने के लिए बात कही।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद नरेश खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए। हमारे वन संवाददाता नरेश हमसे जुड़े, जिन्होंने बताया कि किस तरीके से पथ संचलन को लेकर के समुदाय विशेष के लोगों ने रोक लगाई, लेकिन उसके बाद समझाइश के बाद और आज बंद के आह्वान के बाद आखिरकार दोनों ही पक्ष मान गए हैं। कुछ गिरफ्तारियां हुई हैं, कुछ लोगों को समझाया गया है, बहुत सारे चीजें यहां पर सामने आई, लेकिन आखिरकार दोनों ही पक्ष आपसी सहमति से मान चुके हैं।